Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने वीकली Current Affairs लेके आ गया हूं। आपको पता होगा संडे के दिन हम वीकली Current Affair डिस्कस करते हैं, मतलब एक पूरे वीक का, that is twenty fifth August से लेके 1 September तक जितनी भी Current Affair है वो एक सिंगल लेक्चर में कवर करते हैं through MCQ form. Okay, lecture को एंड तक जरूर देखना, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस हैं। अगर आपने डेली बीच में कुछ मिस कर दिए होंगे daily current affairs के तो वो यहाँ पर आपके कवर हो जाएंगे। ओके, और एक एडवांटेज और होगा, अगर आपने daily current affairs अगर आप डेली देखते हो तो यहाँ पर आपका एक बहुत अच्छा रिविजन भी हो जाएगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं वीकली Current Affairs में क्या क्या चीजें इस वीक आपके लिए इंपॉर्टेंट थी। ओके, लेट्स स्टार्ट. सबसे पहला क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा क्योंकि आपको बहुत मजा आने वाला है और बहुत मेहनत से मैंने ये पीपीटी बनाई हुई है। ओके, लेट्स स्टार्ट. सबसे पहला क्वेश्चन है question number one, where did Prime Minister Narendra Modi lay the foundation stone of Vadhavan port? याद रखिएगा जो वाधवन पोर्ट है उन्होंने थर्टीएथ August 2024 को प्राइम मिनिस्टर मोदी ने फाउंडेशन स्टोन रखा है इसका। तो मैंने पूछा ये कहां पर लोकेटेड है, that is Vadhavan port. Okay, direct question आ सकता है वाधवन पोर्ट कहां पर है। तो देखिए यहाँ सबको पता होगा, मैंने पढ़ाया भी हुआ है, महाराष्ट्र में लोकेटेड है। अब देखिए मैंने यहाँ तीन ऑप्शन महाराष्ट्र के दे दिए हैं, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपको ये भी पता होना चाहिए कि महाराष्ट्र में कहाँ लोकेटेड है। अब ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, मैं सीधे आपको करेक्ट आंसर बता रहा हूं, that is option number B, Palghar. क्या देखिए पलघर महाराष्ट्र में ये लोकेटेड है। तो correct answer that is option number B. Okay, और अभी प्राइम मिनिस्टर मोदी आए थे और वहां पर इन्होंने इसका फाउंडेशन स्टोन भी रखा हुआ है। तो correct answer option number B है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number two, where will the women Asian Championship trophy 2024, जो कि हॉकी की है, मैं आपको बता देता हूं, ठीक है, will be held from 11th to 20th November 2024। ठीक है, मतलब मैंने 11th से 20th नवंबर के बीच में वुमेन एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी जो है वो होने वाली है, जो कि मैं बता दूं हॉकी की है। ये कहां होगी, ऑप्शंस आपके सामने है। ये होने वाली है बिहार में, आप यहां देख सकते हैं लिखा भी Rajgir to host women Asian champion trophy 2024, जो कि हॉकी की टूर्नामेंट है। तो correct answer option number B है, दैट इज राजगीर बिहार। आजकल राजगीर वैसे भी बिहार में बहुत न्यूज में चल रहा है। ओके, करेक्ट आंसर यहाँ ऑप्शन नंबर बी है। ठीक है, और ये एक बात बता दूं, यहाँ पर हॉकी इंडिया और बिहार गवर्नमेंट मिलके ज्वाइंट एफर्ट से मिलके ये टूर्नामेंट हो रहा है और it will be the first international hockey tournament in the state. तो पहली बार कोई हॉकी टूर्नामेंट जो एक तरीके से आप कह सकते हैं पहला इंटरनेशनल हॉकी टूर्नामेंट है जो बिहार स्टेट में हो रहा है। तो इलेवन से ट्वेंटी नवंबर के बीच में होगा। ठीक है, ये आपका रखना है कि women Asian championship trophy 2024, okay, ये होने वाली है बिहार में। Okay, that is at India. Okay, next question में आते हैं question number third, the Indian Army launched a project to support veterans and their families. What is the name of the project? ये बड़ा इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट अभी न्यूज में भी चल रहा है, आप चाहें तो गूगल भी कर सकते हैं इस प्रोजेक्ट को। ठीक है, ये इंडियन आर्मी ने लॉन्च किया है, कौन सा प्रोजेक्ट है, ऑप्शंस आपके सामने हैं। ठीक है, रिवाइव है, रिपीट है, आशीर्वाद, ऐसे ऑप्शंस दिए गए हैं। मैं आपको डायरेक्ट याद करा रहा हूं, करेक्ट आंसर है ऑपरेशन नमन। नाम भी देखिए कितना प्यारा, ऑपरेशन नमन। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है ऑपरेशन नमन। देखिए इसके अंदर जो वेटरन्स हैं और उनकी फैमिलीज हैं उनको सपोर्ट किया जाएगा ओके, तो it will provide dedicated support and services to the defence pensioners, जो कि पेंशनर्स हैं, वेटरन्स हैं, उनकी फैमिलीज जो हैं, उनको इस प्रोजेक्ट नमन के अंदर इंडियन आर्मी ने इसका फर्स्ट फेज भी लॉन्च कर दिया है, उनकी मदद की जाएगी, याद रखना आपको, उनको सपोर्ट किया जाएगा। तो देखिए क्वेश्चन डायरेक्टली ये आते हैं कि प्रोजेक्ट नमन जो है वो किससे रिलेटेड है, ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है, तो ये भी आपको बताना पड़ेगा, ठीक है, आर्मी से रिलेटेड है या किसी एनवायरमेंट से रिलेटेड है, ऐसे करके ऑप्शन देंगे, you have to mark the answer, that is option number A, project Naman है। इस क्वेश्चन का आंसर प्रोजेक्ट नमन है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number 4, this is very important question. What is the name of cyclone formed over Kutch coast? ये कच्छ का जो कोस्ट है, ठीक है, आपको याद रखना है, ये कच्छ का कोस्ट है आपका, ठीक है, in Gujarat and adjoining areas of Pakistan, मतलब ये गुजरात में इसका इंपैक्ट देखने को मिल रहा है और पाकिस्तान में इसका इंपैक्ट देखने को मिल रहा है। अभी आपने देखा भी गुजरात में बहुत ज्यादा बारिश हो रही थी, ओके, बहुत से रील्स आपने देखे होंगे कि गुजरात में बहुत ज्यादा बारिश हुई जिससे बहुत ज्यादा वाटर लॉगिंग की प्रॉब्लम्स देखने को मिली गुजरात में। तो ये अभी जो साइक्लोन आया, ठीक है, अभी आपने देखा थर्टी August, 31 August में इसका इंपैक्ट था और 2 September तक ये वीकेंड हो जाएगा, ठीक है। तो इसका जो इंपैक्ट है, है ना, मैंने पूछा इस साइक्लोन का नाम क्या था जो ये साइक्लोन आया है, ऑप्शंस आपके सामने हैं और इसका करेक्ट आंसर है साइक्लोन असना, याद रखिएगा। साइक्लोन असना जो है वो अभी न्यूज में पूछ सकते हैं कहां पे आया, तो आपको याद रखना अरेबियन सी में आया है, पूछ सकते हैं अरेबियन सी में आया कि बे ऑफ बंगाल में आया, तो करेक्ट आंसर अरेबियन सी होगा, है ना। और इसका नाम जो, इसका नेमिंग, असना साइक्लोन की नेमिंग किसने दी है, तो वो दी है पाकिस्तान ने, ये भी याद रखना आपको। पूछ सकते हैं कि इसका नेमिंग किसने दी है, तो करेक्ट आंसर पाकिस्तान है। ओके, तो ये साइक्लोन्स बहुत पूछे जाते हैं, पाकिस्तान ने नेमिंग की है, याद रखिएगा, है ना। इसका इंपैक्ट गुजरात में अभी आपने देखा हुआ है, ठीक है, तो एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन फ्रेम किए जा सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number fifth. India का largest aero launch to be launched at, India का सबसे बड़ा एरो लॉन्च, कभी आप अगर एयरपोर्ट गए होंगे तो आपने लॉन्च की फैसिलिटीज ली होंगी, बट इंडिया का सबसे बड़ा, ठीक है, एरो एरो लॉन्च जो है वो कहां पर बना हुआ है, ऑप्शंस आपके सामने देखिए, एयरपोर्ट्स के नाम लिखे हुए हैं, मैं आपको बताया तो अगर आप केरल जाते हो कभी, ठीक है, तो केरला के that is Cochin airport में आपको जाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि यहीं पर इंडिया का लार्जेस्ट एरो लॉन्च जो है कोचिन एयरपोर्ट पे लॉन्च किया गया। आप देख सकते हो 41 गेस्ट रूम्स हैं, बोर्ड रूम्स हैं, कॉन्फ्रेंस हॉल है, कोवर्किंग स्पेस है इस लॉन्च में विद इन द एयरपोर्ट, ठीक है। तो ये सारी फैसिलिटीज हैं, तो आपको रखना वर्ल्ड क्लास एयरपोर्ट एक्सपीरियंस है ना। तो ये जो है वर्ल्ड का इंडिया का लार्जेस्ट सॉरी एरो लॉन्च जो है वो याद रखना कोचिन एयरपोर्ट में situated, that is at Kerala. Okay, next question number 6 में आते हैं। Women and child development minister has launched She Box portal to make work workplace safer for women. Okay, एक पोर्टल लॉन्च किया जहां पर आप कंप्लेन वगैरह कर सकते हैं, सेक्सुअल हरासमेंट कंप्लेन पोर्टल है ये। ओके, इसमें वुमेन जो वर्क प्लेस में वर्क कर सके और यहां पर अगर कोई कंप्लेन करना चाहती है तो कंप्लेन भी कर सकते हैं। इस पोर्टल को भी रिसेंटली लॉन्च किया गया है, तो women and child development minister है उन्होंने लॉन्च किया। अब ये कौन है ये आपको बताना पड़ेगा, ऑप्शन आपके सामने है। स्मृति ईरानी देखिए पहले थी बट अभी नहीं है। इसका करेक्ट आंसर है अनुप्रिया पटेल, याद रखिए correct answer option number C है, जो अभी आपको याद रखना है। यहाँ पर देखिए मेंशन भी किया गया है, ये women and child development minister Anu Annapurna Devi, sorry sorry sorry, है ना, अनुप्रिया पटेल है यहाँ पर, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी, है ना। तो यहाँ पर पूरा नाम है अन्नपूर्णा देवी पटेल, ठीक है। तो करेक्ट आंसर है that is option number, option number C जो है, ठीक है, वो आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। देखिए क्वेश्चन उल्टा भी फ्रेम कर सकते हैं आपसे, इस तरह पूछ सकते हैं कि जो एक पोर्टल लॉन्च किया गया है, है ना, और ये जो पोर्टल लॉन्च किया गया है ये पूछ सकते हैं कि वर्क प्लेस सेफर बनाने के लिए लॉन्च किया गया है। तो आपसे पूछ सकते हैं कि ये पोर्टल का नाम क्या है। तो इस तरह उल्टा क्वेश्चन भी आ सकता है, है ना। यहाँ पर आपको भी मैंने यहाँ पर मिनिस्टर का नाम पूछा है, ओके, है ना। आपसे उल्टा भी पूछ सकते हैं कि उस पोर्टल का नाम आप बता दो, तो आपको पोर्टल का नाम भी याद रखना है। उल्टे में क्वेश्चन आए तो शी बॉक्स जो है, ठीक है, वो आपको याद रखना है, वो इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, दैट इज क्वेश्चन नंबर, एक सेकंड रुक जाइएगा, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number seventh. आप इस क्वेश्चन को रीड करिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन एग्जाम में इंटरनेशनल अफेयर्स में पूछा जा सकता है, है ना, कि इंटरनेशनल अफेयर्स में क्वेश्चन आएगा और आपको थोड़ा सा कंफ्यूज कर सकता है क्वेश्चन। क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे एक लेडी आपको दिख रही होंगी, ठीक है, नाम क्या है, फतमे मोहजरानी, ओके। तो ये मैंने पूछ लिया आपसे कि ये जो है, ठीक है, दैट इज फतमे मोहजरानी जो है, ठीक है, ये रिसेंटली अपॉइंट हुई हैं। क्या अपॉइंट हुई हैं ये मैंने आपसे पूछ लिया कि ये अपॉइंट हुई हैं as a first female government spokesperson of which country, किस कंट्री की ये पहली फर्स्ट फीमेल गवर्नमेंट स्पोक्स पर्सन जो है वो अपॉइंट हुई है। ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, है ना। पहली बार कोई फीमेल गवर्नमेंट स्पोक्स पर्सन जो है वो अपॉइंट हुई है और करेक्ट आंसर आपको याद रखना है दैट इज ईरान। ईरान वैसे भी न्यूज में है, तो correct answer option number D है। तो ये भी आपको याद रखना है, क्वेश्चन आपसे डायरेक्टली इस तरह का पूछा जा सकता है। आप कंफ्यूज हो सकते हो कि यार ये कौन सी, देखिए यहाँ पे मैप में भी लिखा हुआ है, ठीक है, इनका नाम, इनकी इमेज आप यहाँ पर देख सकते हो और आपको इनके बारे में याद रखना है, ठीक है। चलिए एक चीज और मैं आपको बता दूं, थोड़ा सा मैंने यहाँ पर एक चीज गलत बता दी, ठीक है, जल्दबाजी में यहाँ पर ऑप्शन जो देना था मैंने अनुप्रिया पटेल दे दिया, यहाँ पर जो ऑप्शन देना था वो मुझे देना था क्या, दैट इज अन्नपूर्णा देवी यादव, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा सही कर लेना आप, मैं यहाँ पर सही करा देता हूँ और जब मैं आपको पीडीएफ दूंगा तो मैं आपको सही दूंगा, चिंता मत करो, है ना। अन्नपूर्णा देवी यादव, ठीक है, और मैंने यहाँ पर ऑप्शन अनुप्रिया पटेल लिख दिया था, तो ये आप थोड़ा सा सही कर लेना, ठीक है, आप आई होप सही कर लेंगे, है ना, क्योंकि फिफ्थ मिनिस्टर है, है ना, of women and child development since 2024, okay, तो इंपॉर्टेंट है, है ना, तो ये आपको याद रखना। देखिए यहाँ पर मैंने सही लिखा अन्नपूर्णा देवी यादव, ओके, बट यहाँ पर मैंने ऑप्शन थोड़ा सा गलत दे दिया था, तो आई होप आप इसको सही कर लेंगे, ठीक है। इनकी इमेज भी आप देख लेना एक बार जाके। तो ये जो है सी जो है इसको हम यहाँ कट कर रहे हैं और करेक्ट ऑप्शन जो है वो मैंने अभी आपको बताया, दैट इज आपको मार्क कर देना है Annapurna Devi Yadav, okay. I think आप लोगों ने इनका नाम सुना होगा, बहुत फेमस पर्सन है। पहले देखो स्मृति ईरानी थी, है ना, है ना, तो बट अब ये हो गई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, तो आई थिंक ये क्वेश्चन को आप सही कर लोगे। चलिए, और इसका आंसर क्या है, Iran. For the first time a women will be the government spokesperson, okay. और ईरान के भी प्रेसिडेंट आपको पता होना चाहिए मसूद पेजेश्कियान है, ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ईरान वैसे भी न्यूज में चला है, ईरान वर्सेस इसराइल आपको पता होगा, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8 में आते हैं।
India and which country has entered into bilateral non binding security and supply arrangement, ठीक है, इसका नाम है सोसा, एस ओ एस ए, ठीक है। ये अभी रिसेंटली साइन हुआ है, that is security of supply arrangement. और ये मैंने पूछा है to ensure mutual supply of defence goods and services and address unanticipated supply. तो किस कंट्री के साथ इंडिया ने साइन किया हुआ है सोसा का एग्रीमेंट, ये मैंने आपसे पूछा हुआ है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, ठीक है। इंडिया एटीन्थ कंट्री बनी है जिसके साथ यूएस ने साइन किया, तो correct answer option number D है, दैट इज यूएसए। देखिए इस एग्रीमेंट के अंदर होगा क्या कि अगर आपको इंडिया अगर चाहता है कि जो यूएस की डिफेंस कंपनीज हैं, ठीक है, वो प्रायोरिटी बेसिस में इनको डिफेंस इक्विपमेंट दे तो उनको देना पड़ेगा, एंड वाइस वर्सा अगर यूएस चाहता है कि इंडियन डिफेंस कंपनीज जो है वो प्रायोरिटी बेसिस में उनको इक्विपमेंट दे तो वो उनको देना पड़ेगा। तो इससे ऑफकोर्स एक म्यूचुअल एग्रीमेंट होगा, इसलिए ये एमओयू जो आप कह रहे हैं सोसा जो है सिक्योरिटी ऑफ सप्लाई अरेंजमेंट जो है रिसेंटली साइन किया गया है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, इससे बेटर होगा जो आपका goods and services regarding national defence military से रिलेटेड होता है वो आप इजीली आपको प्रायोरिटी बेसिस में मिल जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में आते हैं। Recently prime minister Narendra Modi gifted Bhishma, ये क्या है? Bharat health initiative for Sahyog Hit and Maitri cubes to which country. Actually ये है क्या बताया तो ये पोर्टेबल हॉस्पिटल है, आपको इमेज दिखा देता हूँ, ये देखिए पोर्टेबल हॉस्पिटल्स है और इसको अभी इंडिया ने रिसेंटली गिफ्ट किया है किसको, ये गिफ्ट किया उन्होंने यूक्रेन को। प्राइम मिनिस्टर यूक्रेन और पोलैंड की विजिट पे थे, ठीक है, आपको पता होगा वहां पर यूक्रेन में उन्होंने ये चीज गिफ्ट की हुई है। Correct answer that is option number D is the correct answer, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, वर्ल्ड का फर्स्ट पोर्टेबल हॉस्पिटल जो आप देखेंगे इसका नाम आरोग्य मैत्री एड क्यूब या तो भीष्म क्यूब के नाम से भी जाना जा रहा है। एक्चुअली ये पोर्टेबल हॉस्पिटल होता क्या है, दैट सपोज ऐसी प्लेस है जहां पर डिजास्टर आ गया है, अब आपको वहां हॉस्पिटल तो है नहीं, तो आप ये हॉस्पिटल को वहां पर पहुंचाएंगे इसको, ठीक है, और ये विद इन एट मिनट्स एक तरीके से प्रॉपर हॉस्पिटल की तरह आप देख सकते हैं प्रॉपर डेवलप हो जाता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, correct answer option number D है। ओके, कमेंट बॉक्स में मुझे यूक्रेन की कैपिटल क्या है, what is the capital of Ukraine, या आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताइए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेंथ में आते हैं। Recently who has participated in Lakshya that is Lakhpati Didi Sammelan, जो कि जालगांव महाराष्ट्र में हुआ लखपति दीदी सम्मेलन, उसमें किसने पार्टिसिपेट किया? ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं। देखिए लखपति दीदी स्कीम भी लॉन्च हुई थी, आपको पता होगा, बड़ी इंपॉर्टेंट लखपति दीदी योजना थी, जहां पर सरकार का टारगेट था कि वुमेन्स जो है वो one lakh rupees per year earn करें, ठीक है, इस स्कीम के अंदर, ठीक है। ये अभी रिसेंटली नरेंद्र मोदी ने पार्टिसिपेट किया इसमें, प्राइम मिनिस्टर देश के जो है, option number A correct answer है। और लखपति दीदी सम्मेलन में उन्होंने उनको फैसिलिटेट किया जो लखपति बन गई है, मतलब एक लाख रुपए सालाना जो अर्न कर रही हैं, क्योंकि गवर्नमेंट का टारगेट था कि तीन करोड़ वुमेन्स को हम ट्रेनिंग देंगे इस तरह जिससे वो वन लाख रुपीस पर एनम जो है वो अर्न कर सकें। और ये स्कीम जो थी लखपति दीदी स्कीम, ये मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट की स्कीम थी, नोडल मिनिस्ट्री थी, और 2023 में स्कीम को लॉन्च किया गया था। ओके, तो इसीलिए यहाँ पे फैसिलिटेशन सेरेमनी थी, उन लोगों को याद रखिए मोदी जी ने एक तरीके से फैसिलिटेट किया जो लखपति दीदी बन चुकी हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन।
What does UPS stand for in reference to benefits for government employee? अभी आपको पता होगा सरकार ने एक स्कीम लॉन्च की है, पेंशन की स्कीम है जो सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज के बेनिफिशियल होगा। उस स्कीम का नाम है यूपीएस। तो मैंने पूछा यूपीएस का फुल फॉर्म क्या है, ऑप्शंस आपके सामने हैं। मैं करेक्ट आंसर सीधा आपको बता रहा हूं, that is unified pension scheme. Correct answer option में बी है, यूनिफाइड पेंशन स्कीम। ये इफेक्टिव हो जाएगी 1 अप्रैल 2025 से, और स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो वो भी इसको अप्लाई कर सकती है। अभी तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के लिए है, ठीक है। इस स्कीम को मैंने पिछले लेक्चर्स में डिटेल में पढ़ाया हुआ है, आपको बस बेसिक याद रखना है कि इस स्कीम का फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में आते हैं। Which country won the first ever team title in women's wrestling at under 17 World Wrestling Championship 2024? ठीक है, तो किस कंट्री ने फर्स्ट एवर टीम टाइटल जीता है, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, और ये टाइटल जीता है पहली बार इंडिया ने। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी है। और ये अंडर 17 वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप जो है वो जॉर्डन में हो रही थी, जॉर्डन की कैपिटल अमान में हो रही थी, जहां पर ये चैंपियनशिप जीती गई है। ओके, तो टीम पर्सपेक्टिव से टीम टाइटल जो है वो इंडिया ने जीता है, और मेडल इंडिया के टोटल 10 थे, 5 गोल्ड, 1 सिल्वर और 4 ब्रॉन्ज मेडल, ठीक है। और ये टाइटल याद रखिएगा, ओवरऑल टीम टाइटल जो है वो इंडिया ने जीता है with 185 points. Okay, next question number 13, in which state is South India's first Adivasi library, इसका नाम है कानू, जिसको ओपन किया जा रहा है। तो साउथ इंडिया की पहली आदिवासी लाइब्रेरी कहाँ ओपन की जा रही है, मैंने आपसे पूछा है। द करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कर्नाटका में, ठीक है। तो डायरेक्ट याद रखना है, कर्नाटका में ओपन की जा रही है। कमेंट बॉक्स में आप मुझे कर्नाटका के सीएम और कर्नाटका के गवर्नर दोनों ही आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए, क्योंकि कर्नाटका के सीएम वैसे भी न्यूज में रहते हैं, क्योंकि कर्नाटका में कांग्रेस की गवर्नमेंट है। कमेंट बॉक्स में बताइए गवर्नर कौन है, ये भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताइए। Okay, next question number 14, which emerged as India's top trading partner during this year January through June 2024। तो इंडिया का टॉप ट्रेडिंग पार्टनर कौन बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने, डायरेक्ट करेक्ट आंसर बता रहा हूं, दैट इज यूएसए। याद रखिएगा इंडिया का टॉप ट्रेडिंग पार्टनर जो है इस ईयर जैन से जून के बीच में यूएसए है, ठीक है। तो ये भी एग्जाम के लिए डायरेक्ट क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है। अभी recently global trade research initiative ने जो थिंक टैंक है उसने ये बात बताई है। Okay, next question number 15, in which country was the world second largest diamond recently unearthed? मतलब वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट डायमंड जो है अभी रिसेंटली यहाँ पे डिस्कवर किया गया है। और ये किस जगह डिस्कवर किया गया? देखो वर्ल्ड का सबसे बड़ा लार्जेस्ट डायमंड जो है वो तो साउथ अफ्रीका में था, ठीक है, है ना। अभी जो सेकंड लार्जेस्ट डायमंड अनअर्थन किया गया वो किया गया बोत्सवाना में। आप ये कंट्री देख सकते हो, बोत्सवाना अफ्रीका के, साउथ अफ्रीका के जस्ट ऊपर आपको दिख रही होगी, है ना। कमेंट बॉक्स में इसकी कैपिटल क्या है, बोत्सवाना कैपिटल क्या है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए, ठीक है। देखिए बोत्सवाना में भी रिसेंटली 2492 कैरेट का, ठीक है, वे करके आप देख सकते हो वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट डायमंड जो है ओपन किया गया है, ठीक है, मतलब यहाँ पर मिला है, ठीक है। और लार्जेस्ट डायमंड जो था वो 3106 कैरेट का था, जो कि 1905 में साउथ अफ्रीका में मिला था, ठीक है। और 2024 में आप देख रहे हैं बोत्सवाना में ये सेकंड लार्जेस्ट डायमंड जो है वो मिला है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number 16, Recent, recently which scholarship scheme has the Department of Post launched to encourage philately among the school children? Okay, philately मतलब होता है जो पोस्टेज स्टैम्प को इकट्ठा करते हैं, ठीक है, उसके लिए ये स्कीम जो है डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने, आप देख रहे हैं स्कीम को लॉन्च किया है, तो स्कीम का नाम क्या है? अब ऑप्शंस आपके सामने, ये स्कीम भी न्यूज में चल रही है, इसका नाम है दीनदयाल स्पर्श योजना, ठीक है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में डी है, दैट इज दीनदयाल स्पर्श योजना, इसको लॉन्च किया गया है। ओके, और स्कीम के अंदर मैंने बताया फिलेटली होता क्या है, दैट इज फिलेटली पूछे तो याद है collection and study of postage stamp, उसको कहते हैं फिलेटली। ओके, और इस स्कीम के अंदर research to promote research and scholarship in philately among the students across India, ठीक है। तो जो फिलेटली पे लोगों की रुचि है, जिसमें वो कलेक्शन करते हैं पोस्टेज स्टैम्प्स को वगैरह के लिए, उनके लिए स्कॉलरशिप यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। ओके, और डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट किस मिनिस्ट्री के अंदर है? यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन जो है उसके अंदर आता है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए अभी at present ministry of communication के मिनिस्टर कौन है, हु इज अ मिनिस्टर, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताइए। Okay, next question number 17, recently which state government announce Subhadra scheme which will provide 50,000 to 1 crore women at the age of 21 to 60 over 5 years। मतलब 5 साल में आपको पचास हजार रुपए जो है एक करोड़ वुमेन्स को at the age of 21 to 60 दिए जाएंगे अंडर सुभद्रा स्कीम। और ये स्कीम जो है 17 सितंबर को प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है वो लॉन्च करने वाले हैं, और ये स्कीम लॉन्च की गई है उड़ीसा गवर्नमेंट ने। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर डी है, दैट इज उड़ीसा। एंड आप मान लीजिए यहाँ उनके सीएम भी देख रहे होंगे, ये स्कीम लॉन्च की गई है। ओके, तो स्कीम के अंदर आप देख रहे हो और 50,000 जो 5 साल मिलेंगे, टेन टेन थाउजेंड हर साल दिए जाएंगे, जिनमें से 5,000 जो है वो याद रखना इंटरनेशनल वुमेन्स डे में देंगे और 5,000 राखी में देंगे। ओके, तो ऐसे करके टेन थाउजेंड रुपीज ईयरली आपको मिलेंगे। ओके, और 5 साल तक पचास हजार रुपए आपको दिए जाएंगे। चलिए next question, which country is the largest importer of Russian oil? अभी लार्जेस्ट इंपोर्टर कौन हो गया रशियन ऑयल का? पहले आप देखेंगे चाइना था, बट अभी एट प्रेजेंट आप देखेंगे जो इंडिया है वो हो गया है largest importer of Russian oil, है ना। तो correct answer that is option number B, that is India. Okay, next question number 19, who has been elected as the youngest ever chairman of International Cricket Council? International Cricket Council के यंगेस्ट चेयरमैन अपॉइंट हुए, उनकी एज है सिर्फ 35 इयर्स, और 35 इयर्स में वो आईसीसी के चेयरमैन अपॉइंट हो गए। ऑप्शंस आपके सामने, आई थिंक आप सब समझ गए होंगे। करेक्ट आंसर है जय शाह। ये पहले बीसीसीआई के सेक्रेटरी थे, बट अब आईसीसी के चेयरमैन बन गए हैं और अनअपोज्ड ये चेयरमैन बने हैं। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी है, 35 इयर्स पे बन गए हैं, ठीक है। और ये इनका रोल जो है वो 1 दिसंबर 2024 से ये चेयरमैनशिप जो है वो संभालेंगे, ठीक है। और ऐसा नहीं पहली कोई चेयरमैन बने हैं इंडिया के साइड से, फिफ्थ चेयरमैन है इंडिया के साइड से जो आईसीसी के चेयरमैन बने हैं। इससे पहले जगमोहन डालमिया, शरद पवार, एन श्रीनिवासन, शशांक मनोहर, ये ऑलरेडी 4 लोग आईसीसी के चेयरमैन बन चुके हैं और अब जो है वो जय शाह भी आईसीसी के चेयरमैन बन चुके हैं। ओके।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, which of the following has launched India's first indigenously developed monkey pox RTPCR kit. Okay, तो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा गया है कि इंडिया का पहला indigenously developed monkey pox RTPCR kit जो है वो किसने लॉन्च किया है। ऑप्शंस आपके सामने, मैं डायरेक्टली करेक्ट आंसर आपको बता रहा हूँ। इंडिया का फर्स्ट है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। और मंकी पॉक्स आपको पता होगा न्यूज में भी बहुत चल रहा है। ये किट जो है वो मेड टेक जोन ने लॉन्च किया है। तो करेक्ट आंसर है that is option number B. Okay, direct question है, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा। Andhra Pradesh based med tech zone जो है उन्होंने लॉन्च किया इंडिया का पहला, याद रखिए India first indigenously developed monkey pox RTPCR kit. Okay, चलिए next question number 21, recently which country workers will have the legal right to ignore their bosses outside of work hours as the new law includes right to disconnect. मतलब अगर आप वर्किंग आवर के बाद उनको अगर आप कॉल करेंगे, मैसेज करेंगे, तो उनका लीगल राइट है कि वो आपको इग्नोर कर सकते हैं, मतलब वो आपका रिप्लाई नहीं करेंगे। ये किस कंट्री ने अभी रिसेंटली इस पर लॉ बना दिया, राइट टू डिस्कनेक्ट जिसको हम कह रहे हैं, और ये बनाया है अभी ऑस्ट्रेलिया ने। करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है ऑस्ट्रेलिया। ये ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर हैं। जल्दी से मुझे आप इनका कमेंट बॉक्स में नाम बताइए। ये ऑस्ट्रेलिया के पीएम हैं। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्होंने बोला था मोदी इज द बॉस। अगर आपको याद होगा ये बहुत वायरल भी हुआ था रील। तो जल्दी से मुझे बता दो कि इनका नाम क्या, ऑस्ट्रेलिया के पीएम का नाम क्या है, कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, तो यहाँ पर correct answer option number B है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 22, which astronaut stuck on the International Space Station due to the fallout in the Boeing spacecraft and are set to return to Earth in Feb 2025 with SpaceX। तो मतलब इनको भेजा गया था 7 दिन के लिए इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में, but because of the fault अब ये वहीं पर रह गए हैं और अब इनको फेब 2025 तक, याद रखिए इनको वापस लाया जाएगा। तो कौन है वो दो पर्सन और एक इंडियन ओरिजिन है, इसलिए एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसका करेक्ट आंसर है option number B, Sunita Williams and Barry Wilmore. Okay, तो ये देख सकते हो दोनों की इमेज यहाँ बनी हुई है और ये दोनों जो है वो स्ट्रक्ट हो गए हैं। ठीक है, तो अभी ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में ही है। ओके, तो correct answer option number B है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं question number 23, how many new districts have been created in the union territory of Ladakh by the central government. आपको पता होगा बहुत सारा अभी इशू चल रहा था लद्दाख में कि लद्दाख को स्टेटहुड का दर्जा दिया जाए, की डिमांड चल रही थी, बट लद्दाख में दो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, तो फाइनली दो डिस्ट्रिक्ट से पांच डिस्ट्रिक्ट्स और बना दिए गए हैं, तो करेक्ट आंसर 5 है। 5 न्यू डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो क्रिएट कर दिए गए हैं, तो टोटल 7 डिस्ट्रिक्ट्स हो गए हैं यहाँ पर। और 5 जो नए डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो हैं ज़ांस्कर, द्रास, शाम, नुब्रा और चांगथांग। ओके, पहले से लेह और कारगिल ऑलरेडी 2 डिस्ट्रिक्ट थे। ओके, तो अब ये 5 डिस्ट्रिक्ट हो गए हैं और किसमें, लद्दाख में। ओके, तो ये आपको याद रखना है। Next question, question number 24, which has become the first state to adopt unified pension scheme for its employee। मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट ने तो यूपीएस जो है उसको लॉन्च कर दिया, बट किस स्टेट गवर्नमेंट ने सबसे पहला स्टेट बना जिसने इसको इंप्लीमेंट किया अपने स्टेट में? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं। इसका करेक्ट आंसर है महाराष्ट्र गवर्नमेंट। तो correct answer option number D है, that is Maharashtra became the first state to adopt unified pension scheme. ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। और महाराष्ट्र में it will be effective from March 2025। चलिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ में आते हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। आप यहाँ पर एक पर्सन को देख रहे होंगे, एक वुमेन को देख रहे होंगे, एक लड़की को देख रहे होंगे। क्वेश्चन क्या है, 14 ईयर ओल्ड है, इनका नाम है तन्वी पात्री। ओके, अभी रिसेंटली उन्होंने वुमेन सिंगल टाइटल जीता at the Asian under 15 badminton Asia junior championship 2024 by defeating, एक वियतनाम की है जिनको उनको डिफीट किया, देख सकते हैं नुगुइन थी थ्यू ह्यूइन ये करके नाम है, देखिए नाम भी आप याद कर लीजिए। और she is from which state, किस स्टेट से बिलोंग करती है। देखिए आप बहुत लोग हमारा लेक्चर जो है वो उड़ीसा से देखते हैं और ये लड़की जो है वो उड़ीसा से ही बिलोंग करती है, इसलिए इसने किसको हराया है ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आपके आ सकता है, इसलिए आप जरूर इसको गो थ्रू कर लीजिएगा। ठीक है, तो एग्जाम में क्वेश्चन आएगा ही, करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है, दैट इज उड़ीसा। ठीक है, तो ये एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। ठीक है, अब आपको मैं एक होमवर्क दे रहा हूं, आपको मुझे बताना है ये जो Asian under 15 badminton Asia junior championship 2024 चल रही है ये कहां पे हो रही है। ठीक है, तो ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि Asian under 15 badminton Asian junior championship 2024 कहां पे हो रही है, उसकी location you will tell me in comment box. Okay, क्योंकि मैंने ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है, देखते कौन कौन सही कमेंट बॉक्स में मेंशन करता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26। Recently, in a meeting chaired by Narendra Modi, the Union Cabinet has approved the merger of Department of Science and Technology three central schemes into a new scheme. मतलब तीन सेंट्रल स्कीम को एक जगह मिक्स कर दिया गया है और नई स्कीम का नाम क्या है। ऑप्शंस आपके सामने, डायरेक्टली करेक्ट आंसर मैं याद कराऊंगा आपको, तो वो याद रहे विज्ञान धारा। ओके, तो देख सकते हैं विज्ञान धारा नई स्कीम है, तो याद रखना आपको विज्ञान धारा। ठीक है, कैबिनेट अभी इसके लिए ten thousand five seventy nine crore rupees भी प्रोवाइड किए हैं। तो पूछ सकते हैं कौन सी नई स्कीम लॉन्च की गई, तो विज्ञान धारा है। और इसके अंदर याद रखिएगा जो मर्ज कंपोनेंट है वो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी का institution and human capacity building, research and development, innovation technology development and deployment. ये तीनों जो कंपोनेंट्स है ये इस स्कीम में मर्ज कर दिए गए हैं विज्ञान धारा में। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which country Telegram founder Pavel Durov जो है, ये टेलीग्राम के फाउंडर हैं, आपको दिख रहे होंगे, इनको अरेस्ट कर लिया गया है over accusation related to illegal content on the platform. Telegram के इलीगल प्लेटफॉर्म में, में कुछ चीजें शेयर हो रही है उसके इनको अरेस्ट किया है। तो किस कंट्री ने अरेस्ट किया, दीज आर द ऑप्शंस. और इसका करेक्ट आंसर याद रखिएगा फ्रांस ने अरेस्ट किया। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में ए है। ठीक है, तो मैं आपको बता दूं, आप लोग भी सोचोगे कहीं सर टेलीग्राम बंद तो नहीं हो जाएगा, तो इसीलिए मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना Whatsapp Channel बना लिया है। ठीक है, तो आप तुरंत जाके उस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपको सारी डिटेल्स आती रहेंगी। तो Whatsapp Channel का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, तो उसको भी आप ज्वाइन कर लेना। ओके, तो यहाँ करेक्ट आंसर ऑप्शन में ए है, that is France. Next question number 28, name the India's first civilian space tourist who returned to Delhi on 26 August 2024 after his trip with Blue Origin New Shepard 25 mission. तो इस मिशन के बाद याद रखिएगा ये पहले इंडियन सिविलियन है, एक्चुअली छह लोग गए थे टोटल स्पेस टूरिस्ट में, और इंडिया की साइड भी से भी एक रिप्रेजेंट कर रहा था, ऑप्शंस आपके सामने, मैं उनकी इमेज दिखाई देता हूं। इनका नाम है, याद रखिएगा, गोपीचंद थोताकुरा। ओके, तो गोपीचंद थोताकुरा जो है ये इंडिया के पहले फर्स्ट सिविलियन स्पेस टूरिस्ट बन गए हैं। तो आपको याद रखना है correct answer option number A है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number 29, who has been appointed as new chairman and CEO of railway board? तो चेयरमैन और नए सीईओ रेलवे बोर्ड के कौन बन गए? और ये पहले दलित हैं, याद रखिएगा, मतलब शेड्यूल कास्ट से बिलोंग करते हैं, जो पहली बार रेलवे बोर्ड के चेयरमैन और सीईओ बने हैं। ठीक है, मैं इमेज दिखाई देता हूं। ठीक है, इनका नाम है सतीश कुमार। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है, that is Satish Kumar. Okay, तो ये आपको याद रखना है। और इससे पहले जो थी वो जया वर्मा सिन्हा थी, तो वो पहली वुमेन बनी थी, तो वो भी बहुत न्यूज में थी, बट अब ये 31 August को रिटायर कर गई हैं, तो सतीश कुमार जो है वो अब चेयरमैन बन गए हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। सीनियर आईपीएस ऑफिसर है, मैं इमेज दिखाई तो आपको, इनका नाम है पी श्रीनिवासन। ओके, रिसेंटली इनको डायरेक्टर जनरल अपॉइंट किया गया है। किसका डायरेक्टर जनरल बने? बीएसएफ का, सीआईएसएफ का, एसपीजी का, किसके डायरेक्टर जनरल बने? ये बने हैं नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का, याद रखिएगा। एनएसजी के डायरेक्टर जनरल अपॉइंट हुए हैं B Srinivasan. So correct answer option number D है। ओके, चलिए next, who will lead the men's hockey squad in 8th men's Asian Champions Trophy 2024? अब वुमेन्स वाली जो हो रही है हॉकी की वो तो इंडिया में हो रही है, बट ये जो हो रही है मेंस की एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी ये हो रही है चाइना में। ठीक है, और ये 8th एडिशन का है, इसको इंडिया के साइड से लीड कर रहे हैं हरमनप्रीत सिंह। आप इनकी इमेज देख सकते हैं, ये हमारे कैप्टन है हरमनप्रीत सिंह जो है वो लीड कर रहे हैं हॉकी की टीम को। ठीक है, और ये चाइना में ये चैंपियनशिप हो रही है। लास्ट टाइम देखा जाए 7th एडिशन की जो 2023 में हुई थी वो इंडिया में हुई थी। ठीक है, चलिए next question number 32, India won the silver medal in Maruhaba cup at Maldives. Okay, तो याद रखिएगा तुलुसदू जगह है मालदीव्स में जहां पर मारुहबा कप जो है रिसेंटली हुआ, इसमें इंडिया ने सिल्वर मेडल जीता है। मैंने पूछा ये कप जो है, ये स्पोर्ट्स जो है, कप जो है वो किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। ठीक है, आपको ऑप्शंस दिए गए हैं, मैं आपको बता देता हूं। याद रखिए it is related to surfing, this is very important. ठीक है, इंडिया में इतना सर्फिंग हम सुनते नहीं है, बट याद रखिए इंडिया ने यहाँ पर सिल्वर मेडल जीता है, सर्फिंग में इंडिया ने सिल्वर मेडल जीता है। Okay, next, recently which state government introduces a bill for mandatory Muslim marriage registration? तो मैंडेटरी कर दिया है, मुस्लिम मैरिज रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, मतलब उनका शादी का, उनका डाइवोर्स का एक प्रॉपर रजिस्ट्रेशन होगा। ठीक है, तो किस स्टेट गवर्नमेंट ने किया है? तो ये किया है असम गवर्नमेंट ने। किसने किया है? असम गवर्नमेंट ने किया है। करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है। ठीक है, जिससे चाइल्ड मैरिजेस वगैरह जो होती है, अंडर एज मैरिजेस होती है, उन पे भी स्टॉपेज लगेगा because of this compulsory registration. Okay, और आपको भी पता होगा वुमेन की एज जो है मैरिज की वो 18 ईयर्स है और मेल की जो है वो 21 ईयर्स है। Okay, next, National Sports Day is celebrated annually on 29th August को हम सेलिब्रेट करते हैं in India to commemorate the birth anniversary of which famous sports person. किस स्पोर्ट्स पर्सन पर हम 29 August को नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाते हैं? ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं और उनका नाम आई थिंक सब लोग जानते होंगे, ध्यानचंद। ओके, तो ध्यानचंद के नाम पे हम एक अवार्ड भी देते हैं, दैट इज खेल रत्न। ठीक है, ध्यानचंद के नाम से हम खेल रत्न अवार्ड भी देते हैं। कमेंट बॉक्स में जल्दी से बता दो इस बार का 2024 का खेल रत्न जो है वो किसको दिया गया है। कमेंट बॉक्स में आप मुझे मेंशन करके बताइए इस बार का खेल रत्न किसको मिला है। यहां पर correct answer option number that is C है। ठीक है, that is C is the correct answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आता है, इस बार की थीम भी याद रखिएगा, sport for the promotion of peaceful and inclusive society जो है इस बार नेशनल स्पोर्ट्स डे की थीम थी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 35, which two state develop the Shri Krishna Gaman path. मतलब श्री कृष्णा का गमन पाथ जो डेवलप किया जा रहा है, एक्चुअली जो श्री कृष्णा है, कृष्ण जी हैं, वो मथुरा से उज्जैन आए थे, ठीक, कहाँ से आए थे? मथुरा से उज्जैन आते हैं, तो उनके बीच में उनके जहां जहां फुटप्रिंट्स पड़े हैं उसको डेवलप किया जाएगा। और ये श्री कृष्ण गमन पाथ जो है वो राजस्थान और मध्य प्रदेश गवर्नमेंट डेवलप कर रही है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है, that is Rajasthan and Madhya Pradesh इसको डेवलप कर रही है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, मथुरा से उज्जैन आए थे, उनके फुटप्रिंट्स जहां जहां हैं उसको आइडेंटिफाई किया जाएगा, उनको डेवलप किया जाएगा। Okay, question number 36, who became the youngest person in Asia to reach Africa highest peak, जिसका नाम है माउंट किलिमंजारो। तो हाईएस्ट, अ, पीक पे जाने वाले माउंट किलिमंजारो में जो अफ्रीका की हाईएस्ट पीक है, इंडिया के, ये सॉरी एशिया के यंगेस्ट पर्सन बन गए हैं। कौन है, या ऑप्शंस दिए गए हैं, इनका नाम है तकबीर सिंह। याद देखिए तकबीर सिंह जो आप देख सकते हैं 5 साल की एज है इनकी, ओके, और ये यंगेस्ट एशियन बन गए हैं टू कंकर किलिमंजारो पीक, जो इंडिया से बिलोंग करते हैं। कमेंट बॉक्स में मुझे बता दो ये इंडिया के किस स्टेट से बिलोंग करते हैं, ठीक है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताएंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 37 में आते हैं। In India Mumbai ranked second, New Delhi ranked third in global property price index, has recorded annual increase in their real estate prices at 13% in Mumbai and 10.6% in New Delhi, while Bengaluru has witnessed 3.7% rise. Okay. Globally, which city has topped the Knight Frank Prime Global Cities Index with an increase of 26%? मतलब प्रॉपर्टी का जो इंक्रीज है वो आप देखें 26% तक इंक्रीज हुआ है। मतलब रैंक 1 पर कौन है, ओवरऑल वर्ल्ड में रैंक 1 पर कौन है, तो वो है, याद रखिएगा, फिलीपींस में है, that is Manila, जो कैपिटल है फिलीपींस की, वो रैंक 1 पर है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में ए है, सॉरी ऑप्शन में डी है मनीला। इंडिया के साइड से मुंबई आंसर है, but overall Manila is the correct answer, that is option number D is the correct answer. Okay, next question number 38, recently who has been appointed as new chairperson of NASSCOM. NASSCOM के नए चेयरपर्सन कौन अपॉइंट हुए हैं, ये मैंने आपसे पूछा है, ठीक है। इमेज में आपको दिखाया तो she is a women, इनका नाम है सिंधु गंगाधरन। ओके, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर ए है, that is Sindhu Gangadharan. Okay, चलिए next question number 39, the Stockholm International Water Institute is organising next World Water Week on 25th to 29th August 2024। ठीक है, तो ये सेलिब्रेट किया गया वाटर, वर्ल्ड वाटर वीक 25 से लेकर 29 अगस्त तक। मैंने पूछा इस बार की थीम क्या थी, इस वाटर वीक की थीम क्या थी, ये मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है। तो ये आपको डे भी याद रखना है, 25 से 29 अगस्त तक हुआ, तो इस बार की थीम याद रखिएगा ब्रिजिंग बॉर्डर्स। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में डी है, दैट इज ब्रिजिंग बॉर्डर्स जो है इस बार की थीम थी। ओके, चलिए next question 48, in which sports did Avani Lekhara win the gold medal at Paris Paralympic 2024? Okay, important event हो जाता है क्योंकि इन्होंने हमको गोल्ड मेडल जितवाया है। और ऐसी बात नहीं, गोल्ड सिर्फ उन्होंने इस बार जितवाया, इवेंट जो टोक्यो में लास्ट ईयर, जो लास्ट में पेरिस ओलंपिक्स में, सॉरी टोक्यो में जो ओलंपिक्स हुआ था ट्वेंटी ट्वेंटी में, वहां पे इन्होंने भी हमको गोल्ड जितवाया था। तो दो गोल्ड इन्होंने लगातार जितवा दिए हैं।
और शी बिलोंग टू शूटिंग, याद रखिए करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है, दैट इज शूटिंग। ओके, और ये जो पैरा ओलंपिक्स चल रहे हैं पेरिस में, इनकी डेट आप देख लीजिए ट्वेंटी August से एट सितंबर तक चलेंगे। जब एट सितंबर में कंप्लीट हो जाएंगे तो चिंता मत करिए, मैं एक डिटेल वीडियो आपके लिए पेरिस पैरा ओलंपिक्स का बना दूंगा। ओके, तो यहां पर आपको याद रखना है इन्होंने ten metre air rifle standing S H event में ये गोल्ड मेडल जीता है। ओके, अब अभी तक इंडिया ने कितने मेडल जीत लिए आप ये सोच रहे होंगे, तो वो मैं आपको बताया तो इंडिया ने अभी तक पांच मेडल जीत लिए हैं, ठीक है, जिनमें से इंडिया के एक गोल्ड है, एक सिल्वर है, ठीक है, और तीन जो है वो ब्रॉन्ज है। मैं एक एक करके बता दूं, एक गोल्ड मैंने अभी बताया अवनी लेखरा ने जीता है ten metre air rifle standing S H one में। ओके, उसके बाद सिल्वर जो है वो आपको याद रखना है मनीष नरवाल ने जीता है silver medal ten metre air pistol S H one में, एयर राइफल नहीं एयर पिस्टल है। उसके बाद तीन ब्रॉन्ज जो है वो बताया तो मैं, मोना अग्रवाल ने ब्रॉन्ज जीता है ten metre air rifle standing S H one में। फिर उसके बाद आप देखेंगे प्रीति पाल, इन्होंने ब्रॉन्ज जीता है ten metre hundred metre T thirty five event में। मतलब आप देख रहे हैं इन्होंने हमको टेन हंड्रेड मीटर में, ओके, पहली बार ऐसा हुआ है कि इंडिया ने hundred metre T thirty five event जो है उसमें मेडल जीता हो। ओके, और इंडिया का पहला फर्स्ट एवर, याद रखिएगा ट्रैक मेडल है, फर्स्ट एवर ट्रैक मेडल है जो hundred metre T thirty five event में प्रीति पाल ने जीता है। ओके, और इंडिया ने आज तक इसमें मेडल नहीं जीता था इन पैरालंपिक्स, और वो इंडिया ने जीत लिया है। ओके, तो ये इंडिया का मेडल है, तो ये भी ब्रॉन्ज मेडल है। और फिफ्थ ब्रॉन्ज मेडल जो है वो याद रखिए रुबीना फ्रांसिस ने जीता है bronze medal in ten metre air pistol S H one event. Okay, तो ये आप देख सकते हैं अभी तक इंडिया पांच मेडल जीत चुकी है। ठीक है, आगे जाके इंडिया और मेडल जीतेगी, मैं और भी डिस्कस करूंगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं next question number forty one, who has appointed as a director general of border security force on twenty August 2024। तो डायरेक्टर जनरल अपॉइंट हुए बीएसएफ के, कौन अपॉइंट हुए इनका नाम याद रखना आपको, दैट इज दलजीत सिंह चौधरी। पहले ये एसएसबी के डायरेक्टर जनरल थे, बट और फिर इनको एसएसबी के साथ साथ एडिशनल चार्ज दिया गया था बीएसएफ का, बट अब इनको प्रॉपरली अपॉइंट कर दिया गया बीएसएफ का डायरेक्टर जनरल। ओके, दलजीत सिंह चौधरी जो है बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल, अब एसएसबी के डायरेक्टर जनरल देखते हैं कौन सरकार अपॉइंट करती है, अभी कोई नहीं है, मतलब अभी जो है वो नए डायरेक्टर जनरल कोई भी अपॉइंट नहीं किए गए एसएसबी के। ओके, तो यहां पर करेक्ट आंसर ऑप्शन में बी है। ऐसे ही डायरेक्टर जनरल मैंने पूछा हुआ has been appointed director general of CISF. ठीक है, सीआईएसएफ के डायरेक्टर जनरल कौन अपॉइंट हुए हैं? देखिए पहले जो थी वो नीना सिंह थी, जो पहली वुमेन थी सीआईएसएफ के डायरेक्टर जनरल अपॉइंट होने वाली, बट अभी जो है वो राजविंदर सिंह भाटी अपॉइंट हुए हैं। तो correct answer option number B है। ओके, चलिए next, in which city global fintech fest 2024 was organised? Global fintech fest अभी प्राइम मिनिस्टर आपको पता होगा वाधवन पोर्ट के लिए भी गए थे महाराष्ट्र में, वहीं पर उन्होंने मुंबई में ग्लोबल फिनटेक फेस्ट को ऑर्गेनाइज किया। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है, दैट इज मुंबई में प्राइम मिनिस्टर मोदी ने अटेंड किया। ओके, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए पूछ सकते हैं ग्लोबल फिनटेक फेस्ट कहां हुआ, तो correct answer option A Mumbai में हुआ है। ओके, मुंबई के जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर जो मुंबई महाराष्ट्र में, वहां पर यह हुआ है। Okay, next, who is ranked India richest person as per the Hurun India Rich list 2024। तो इंडिया का रिचेस्ट पर्सन कौन है इस इंडेक्स के अकॉर्डिंग? मुकेश अंबानी नहीं है। करेक्ट आंसर है गौतम अदानी। तो गौतम अदानी आप देख सकते हैं टॉप थ्री की मैंने लिस्ट मेंशन कर रखी, गौतम अदानी रैंक वन पर है, मुकेश अंबानी टू पे है और शिव नादार जो एचसीएल के हैं वो रैंक थ्री पर है। और ये भी याद रखना है बिलियनियर कैपिटल ऑफ एशिया 2024 जो है वो मुंबई है, ठीक है। अभी रिसेंटली ये सबसे ज्यादा बिलियनियर्स जो है वर्ल्ड में वो मुंबई में है। एशिया की बिलियनियर कैपिटल जो है वर्ल्ड में तो नहीं कहेंगे, ऑफकोर्स एशिया में मैं कह रहा हूं, रैंक वन पर मुंबई है। ओके, बीजिंग नहीं है, पहले बीजिंग लोग सोचते थे बट अब मुंबई है। Next, which country won the title of South Asian Football Federation under 20 championship football tournament by defeating Nepal on twenty August? तो किसने ये चैंपियनशिप जीत ली है? ये फाइनल भी नेपाल में ही हो रहा था। ओके, फोर वन से नेपाल को हराया है बांग्लादेश ने। इंडिया नहीं पहुंचा था फाइनल में, फाइनल था बांग्लादेश वर्सेस नेपाल और बांग्लादेश ने फाइनल जीत लिया। तो correct answer that is option number B, Bangladesh. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। और ये हो कहां रहा था, मैंने अभी आपको बताया, दैट इज एट नेपाल में ही हो रहा था। नेक्स्ट है, who won sixty first edition of India's national chess championship title? तो किसने जीता है ये चेस चैंपियनशिप टाइटल? ये मैंने ऑप्शंस आपको दे रखे हैं। करेक्ट आंसर है कार्तिक वेंकटरमन। ओके, तो correct answer option number C है, Karthik Venkataraman. Okay, next question forty seven, Anubhav Puraskar award was given by whom? ठीक है, कौन सी मिनिस्ट्री अनुभव पुरस्कार देती है? देखिए ये अवार्ड जो है, जो आ, मैं आपको बताऊंगा इस अवार्ड के बारे में भी, पहले आप बताइए कौन सी मिनिस्ट्री दे रही है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। यहाँ मिनिस्टर आप देख सकते हैं जितेंद्र सिंह आपको दिख रहे होंगे। Correct answer department of pension and pensioner welfare जो है वो ये अनुभव पुरस्कार जो है वो देती है। एक्चुअली ये सेवेंथ अवार्ड थे जो अभी twenty August 2024 को विज्ञान भवन न्यू दिल्ली से दिए गए। ये अवार्ड जो है ये दिए जाते हैं एक तरीके से to recognise the contribution of retiring government official. जो government official retiring government officials होते हैं उनके कंट्रीब्यूशन जो उन्होंने वर्क किया है उनको ये अवार्ड जो है, अनुभव अवार्ड जो है वो दिए जाते हैं। तो correct answer option number D है। Okay, next question forty eight, what is the name of second Arihant class submarine which was commission to Indian Navy on twenty ninth August 2024? तो सेकेंड अरिहंत क्लास सबमरीन है। देखिए फर्स्ट जो थी वो आईएनएस अरिहंत थी। ओके, अब जो सेकेंड है अरिहंत क्लास सबमरीन उसका नाम है आईएनएस अरिघात। तो करेक्ट आंसर क्या है? Option number A INS Arighaat, correct answer option A है। ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। Next question number forty nine, Goa shipyard launched India's first pollution control vessel. याद रखिए इंडिया का पहला pollution control vessel. What is the name of the vessel? ठीक है, ये मैंने क्वेश्चन पूछा है, what is the name of the vessel. Okay, options आपके सामने दिए गए हैं कि what is the name of the vessel. ठीक है, ए बी सी डी ये चार ऑप्शंस हैं। द करेक्ट आंसर जो है दैट इज समुद्र प्रताप, याद रखना। करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है। इंडिया का पहला पोल्यूशन कंट्रोल वेसल जो है गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने बनाया हुआ है। ठीक है, इसको डिजाइन कंस्ट्रक्ट किया गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने और इंडिया का पहला पोल्यूशन कंट्रोल वेसल है Samudra Pratap. Okay, question number fifty, which country was affected by typhoon शान शान, याद रखिएगा शान शान जो है आप देख सकते हैं टाइफून जो इसका इंपैक्ट अभी किस कंट्री में देखा गया। ऑप्शन थोड़ा कंफ्यूजिंग है बट करेक्ट आंसर याद रखिए, करेक्ट आंसर ऑप्शन सी है, that is Japan. Okay, twenty august को इसका इंपैक्ट जो है वो जापान में देखा गया। Okay, next question fifty first, which state has become the first state to notify the rules for issuing online summons and warrant? तो पहला स्टेट बन गया है जिसने ऑनलाइन सम्मन भी इशू करेगा और वारंट भी इशू करेगा। ओके, कौन सा स्टेट बन गया है? और ये बन गया है option number D, Madhya Pradesh. तो याद रखिए MP became the first state to formalise rules forming digital issuance of summons and warrants. तो correct answer that is option number D, Madhya Pradesh. ठीक है, तो ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। ठीक है, आप देखोगे मैंने यहाँ पे सारे क्वेश्चंस कवर कर दिए इस वीक के, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट थे। आप सोचोगे आपकी कोई बुकलेट है Current Affairs की जिसे हम रिवाइज कर सकते हैं, बिल्कुल है। एट मंथ Current Affairs आप यहाँ पर देख सकते हैं, प्रॉपर पॉइंट फ्रेम इस बुकलेट को मैंने बनाया हुआ है, इस बुकलेट को आप ले सकते हो। ठीक है, जनवरी से अगस्त तक की सारी Current Affairs है, एग्जाम आने वाला है, इस बुकलेट पे आप देखो थोड़ा सा इन्वेस्ट करो, मेरा ऐसा मानना है। ये व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आप व्हाट्सएप करो, इसके चार्जेस आपको मैं बता दूंगा। ये एप्लीकेशन का नाम है देवाशीष क्लासेस, आप एप्लीकेशन से भी डाउनलोड कर सकते हो। मैं आपको कुछ सैंपल दिखाता हूँ इस बुकलेट के, देखिए प्रॉपरली एग्जाम ओरिएंटेड इसको बनाया हुआ है। एक बार इसको रीड करके आप चले जाना, आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाएगा, क्योंकि सारी चीजें यहाँ पर कवर की गई हैं। आप सोचेंगे सर MCQ फॉर्मेट में बुकलेट है कि नहीं, तो बिल्कुल जनवरी से अगस्त तक की एक और बुकलेट मैं आपको साथ में दूंगा, 1500 प्लस MCQs, जहां पर आपके लिए आप देखेंगे MCQ फॉर्मेट में, या देखिए MCQ फॉर्मेट में आपको Current Affairs मिल जाएगी। तो दोनों बुकलेट आपको मिलेगी। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, तुरंत इस पर व्हाट्सएप करो। ये एप्लीकेशन है, आप चाहो तो एप्लीकेशन से भी बाय कर सकते हो। इसके साथ साथ और क्या मिलेगा आपको, ये दो बुकलेट के साथ साथ मैं बताता हूँ। मेरी daily current affairs के जो लेक्चर्स है तो उसकी पीडीएफ मिलेगी। जो मेरा वीकली करंट अफेयर अभी आपने लेक्चर देखा इसकी पीडीएफ मिलेगी। टॉपिक वाइज मैं लेक्चर्स बनाता हूँ उसकी पीडीएफ मिलेगी। अभी आप देख रहे हैं मैं स्टैटिक जीके की MCQ सीरीज चल रही है उसकी पीडीएफ मिलेगी। मतलब ये सारी चीजें, monthly current affairs आने वाली है, अभी आपको पता अगस्त मंथ कंप्लीट हो गया तो उसकी आपको Current Affairs मिलेगी, सारी चीजें मिलेंगी। और उसके साथ साथ ये दो बुकलेट की भी पीडीएफ मिलेगी। और ये कोई एक अभी के लिए नहीं मिलेगी, आगे जो फ्यूचर की भी Current Affairs रहेगी, जैसे सितंबर है, अक्टूबर है, नवंबर है, उन सब की भी Current Affairs मैं आपको प्रोवाइड करता रहूंगा। तो इतने सारे बेनिफिट्स आपको जो है वो मिलने वाले हैं। करना क्या है, आपको व्हाट्सएप पे मैसेज करना है, ठीक है। ये व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, आप मैसेज करिए, आपको डिटेल्स मिल जाएंगे और सारे बेनिफिट्स वन टाइम पेमेंट में इतने सारे बेनिफिट्स मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो याद रखिए, आप चाहो तो एप्लीकेशन से भी बाय कर सकते हो। एक बार एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करना, वहां पर आपको मेरी बहुत सारी क्लासेस मिलेंगी, ठीक है, जो एग्जाम के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स की। प्लस वहां पर मेरे हैंड रिटन नोट्स भी डले हुए हैं, एक बार जाकर हैंड रिटन नोट्स के सैंपल को जरूर चेक कर लेना। ओके, एग्जाम में ऐसे पॉलिटी हो गया, ज्योग्राफी हो गया, इन सब नोट्स के आपके सैंपल डले हुए हैं, आप इन नोट्स को वहां पर जाकर बाय कर सकते हो। एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये बुकलेट्स रहेंगी, ओके, आपके लिए रोल प्ले करेंगी, सैंपल डले हुए हैं, एक बार सैंपल आप चेक कर लो, पसंद आए तो आप बाय कर सकते हो। और चाहो तो आप व्हाट्सएप की जगह कॉल भी कर सकते हो मुझे, अगर आपको कोई डाउट क्वेरी तो कॉलिंग भी कर सकते हो। ये व्हाट्सएप नंबर और एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड करो देवाशीष क्लासेस। ओके, आप वहां पे जाओगे तो आपको यूपीएससी के भी कोर्सेज मिलेंगे, ठीक है। अगर आप स्टेट सर्विसेज की प्रिपरेशन करो, अभी आपको पता होगा उड़ीसा का एग्जाम चल रहा है, ठीक है, जेएनके का एग्जाम है, वेस्ट बंगाल का एग्जाम है, असम का एग्जाम है, यूपी का एग्जाम है, ठीक है, बहुत सारे स्टेट्स का, साउथ के एग्जाम है, नॉर्थ ईस्ट के स्टेट जो असम वगैरह है वहां पे एग्जाम चल रहे हैं। तो इन सब के लिए याद रखिएगा मैंने एक जनरल स्टडीज का कोर्स बनाया हुआ है। क्या बनाया हुआ है? जनरल स्टडीज का कोर्स बनाया हुआ है, जहां पर सारे subject polity, geography, history, economics, सारे सब्जेक्ट्स मेंशन है। तो आप क्या करोगे, आप जाकर एप्लीकेशन डाउनलोड करना और ये कोर्स जो है, ठीक है, देवाशीष क्लासेस में जाकर इस कोर्स को आप बाय कर सकते हो, ठीक है, है ना। इस पर Current Affairs वगैरह सब कुछ आपको अवेलेबल मिलेगी, ठीक है। तो जनरल स्टडीज के कोर्स जाकर आप देख लो एक बार एप्लीकेशन में, ठीक है। और दूसरा आप मेरे हैंड रिटन नोट्स का भी सैंपल एक बार चेक कर लो, हार्ड कॉपी में भी मिल जाएगा, सॉफ्ट कॉपी में भी मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो तो आप जरूर वीडियो को लाइक जरूर करिए। अगर जो मेरे डेली लेक्चर्स देखते हैं तो यार उनको तो पता चला होगा आपका कितना अच्छा रिविजन हो गया होगा, एक बार सारी चीजें यहाँ पे कवर कर दी गई होंगी, चीजें आपको याद हो गई होंगी। तो डेली मुझे फॉलो कर रहे हैं, ओके, तो वीडियो को लाइक जरूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। देखिए आप सब्सक्राइब बहुत अच्छे से कर रहे हैं, ऐसे ही आप करते रहिए और हमारी फैमिली बहुत जल्दी हम वन मिलियन जो है वो टच कर लेंगे। बट उसके लिए आप मुझे वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दिए और अपने अलग अलग अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करिए, ओके। देखिए मैं यहाँ पर टू द पॉइंट डिस्कस करता हूँ, इधर उधर की चीजें कम डिस्कस करता हूँ, जो एग्जाम ओरिएंटेड होती है सिर्फ मैं वही चीजें डिस्कस करता हूँ। ये मेरा एजेंडा होता है जिसमें आपको एग्जाम में एग्जाम निकले, आपको यहाँ पर टीचर नहीं बनना है, यू हैव टू बिकम, आपको जो एग्जाम है उसको क्रैक करना है, ठीक है। तो आप उतना ही पढ़िए जो एग्जाम ओरिएंटेड है, क्योंकि आपको अदर चीजें भी पढ़नी होती है। तो टू द पॉइंट मैं यहाँ पढ़ाता हूँ। अगर आपको ये मेरा वे पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, है ना। और अगर आपको नोट्स चाहिए तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है और ये एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लोगे तो आपको वहां पर भी डिटेल्स मिल जाएंगी, ओके। अब हमारा जो अगला आप लोग की डिमांड है कि अगस्त मंथ का एक monthly current affairs का मैं वीडियो बना दूं, तो अब उसका लेक्चर भी मैं बनाने वाला हूं। उसके लिए करना है कि आपको इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कर दो, ज्यादा लाइक्स आएंगे तो उसका लेक्चर कल ही आ जाएगा आपके लिए। अगस्त का कंप्लीट लेक्चर आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा, ओके। अब यहां पर मैं चलता हूं, आई थिंक आपको सब चीज समझ में आ गई होगी। कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स ओपन, आप कमेंट कर सकते हैं। तो थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत, जय जगन्नाथ।